बोलिए सदगुरुदेव की साहब।
जय।
निसंदेह जब हम संतकाल के सभी संतों की तरफ दृष्टिपात करते हैं तो एक बात भली भांति समझ में आती है। उन्होंने ब्रह्मांडीय यात्राएं की। एक दो महापुरुष नहीं बोले, सूरदास जी अलग बोल रहे हैं, दादू दयाल जी बोल रहे हैं और पलटू साहब बोल रहे हैं, सभी संत बोल रहे हैं। कुछ वास्तविकता है। आइए देखें ये कैसे यात्राएं हैं। क्या यथार्थ में आंतरिक यात्राएं हो सकती हैं क्या? ये कपोल कल्पित बातें तो नहीं है? नहीं, यथार्थ में ये सब कपोल कल्पित बातें नहीं है, इसका आधार है। अगर उन सब मत मतांतरों की तरफ थोड़ा नजर डालेंगे जो सरगुण भक्ति नहीं कर रहे हैं, उन सब ने एक मत से इस बात को स्थापित कर दिया है। साहब का एक रेख्ता ये बहुत जोरदार है, इसमें पुष्टि कर रहे हैं। चला जब लोक को शोक सब त्यागिया, हंस का रूप सदगुरु बनाई। भृंग जो कीट को पलट भृंगी करे, आप संग रंग दे ले उड़ाई। वाह, कीड़े की औकात नहीं है कि उड़े, नहीं उड़ सकता, लेकिन भृंगा उसको अपनी तरह कर देता है और साथ में लेकर उड़ता है। यहां ये सब शब्द साहब का बड़ा मार्मिक है। छोड़ नासूत मलकूत को पहुंचिया, विष्णु की ठाकुरी देख जाइए। ये सभी मुकामों के रिक्ते में साहब ने एक बात इंगित करने की कोशिश की है और सभी संतों ने बोला भी है। अभी यहां क्या कह रहे हैं? आप संग रंग दे ले उड़ाई। मनुष्य कोशिश करता है आंतरिक जगत में जाने की, विडंबना क्या है वो नहीं समझ पाता है।
आपके और परमात्मा के बीच में अगर सबसे बड़ी प्राचीर या खाई है तो वो आपका मन है। इसलिए साहब ने मन के अंग पर बहुत जोरदार शब्द कहे, तेरा बैरी कोई नहीं, तेरा बैरी मन। जीव के संग मन काल रहाई, अज्ञानी जानत नहीं। अंत भाग शरीर का मैंने बहुत बार उल्लेख किया है। जब ये अंतःकरण स्वच्छ हो जाता है तभी एकाग्र हो जाता है। जैसे हमें निद्रा अवस्था में एक शरीर प्राप्त होता है, क्या गजब का शरीर है। उस शरीर से हम सभी तरह के क्रियाकलाप करते हैं, सभी तरह के करते हैं। उस निद्रावस्था के शरीर के द्वारा हम सब काम करते हैं। आप देखें, निद्रा में आदमी लड़ाइयाँ करता है, झगड़े करता है, मारपीट करता है, विषय विकार करता है, हंसता है, रोता है और सत्य प्रतीत होता है। कभी किसी ने इस विषय पर गंभीरता से चिंतन नहीं किया कि सपना देखने वाले हम ही होते हैं, हम इस शरीर से निकलकर दूसरे शरीर में चले गए। ये सेकंड के हजारवें हिस्से में काम हो जाता है। बस आदमी सिर्फ यूं जानता है कि अजी नींद में गया, सपना आया। आप निद्रा की दुनिया में गए कैसे, आपको एक शरीर मिला कैसे, इसकी किसी को कोई जानकारी नहीं है। हर आदमी अपने जीवन में एक बटा तीन हिस्सा सोता है। इसका मतलब है निद्रा के लोक से हमारा एक गहरा संबंध है। एक बटा तीन हिस्सा सोता है। छोटे बच्चे तो सत्रह अठारह अठारह घंटे सोते हैं, थोड़े से बड़े होते हैं तो पंद्रह घंटे सोते हैं, तीन चार साल के बच्चे। और थोड़े बड़े होते हैं तेरह घंटे, जब तरुण अवस्था में आते हैं बारह घंटे सोते हैं बच्चे। थोड़ी जब आयु बढ़ती है नौजवान दस घंटे सो लेते हैं, और पच्चीस साल के बाद भी आठ नौ घंटे आदमी सोता है।
आगे चालीस के ऊपर जाने के बाद भी सात आठ घंटे सोता है। ये सिलसिला चलता रहता है। कैलकुलेशन करने पर वृद्धावस्था में भी छः सात घंटे तो आदमी सोता ही है। इसका मतलब है कि हम अपनी ज़िंदगी का एक बटा तीन हिस्सा नींद में गंवाते हैं। ये बहुत बड़ा टाइम है। संतो जागत नींद न कीजिए। कितने रहस्य हैं इस काया के अंदर। क्या अब हम सब इस जागृत अवस्था से नींद में पहुँच जाते हैं? क्या विडंबना है। निद्रा अवस्था में हम एक दूसरे शरीर में जाते हैं। कैसे जाते हैं? इससे पूरा हमारा कॉन्शियस निकलकर दूसरे शरीर में चला जाता है, पता नहीं चलता कुछ। बहुत रहस्य है इस शरीर के अंदर। तभी साहब एक शब्द कह रहे हैं, ये काया है समरत केरी, काया की गत कहो नहरी। यानी इस काया को कोई समझ ही नहीं पाया। बड़े बड़े योगेश्वर ध्याय नहीं समझ पाए। साहब की वाणी में बड़ी प्रासंगिकता है। ये काया है समरत केरी, काया की गत कहो नहरी। इसकी गत कोई जानता ही नहीं है। शिव गोरख सो पच पच हारे, यानी योगेश्वर शिवजी और गोरखनाथ पच पच के हार गए, इस काया का अंत न पाए। फिर अपने एक शब्द में बहुत आम आदमी की भाषा में साहब बोल रहे हैं, अबधु अंधधुंध अंधियारा, ये काया है समरत केरी, काया की गत काहो नहेरी। कोई नहीं समझ पाया इस काया को। शिव गोरख सो पच पच हारे, इस काया का भेद न पाए। दूर न जाइए, एक छोटा सा उदाहरण दे देता हूँ जो कि हम सबके सामने रह गुजर है। हम रोज सपने देखते हैं। जरूर जब हम सपने देखते हैं, इस शरीर और सपनावस्था को मूर्छावस्था भी कहते हैं, अर्ध मृत्यु अवस्था भी कहते हैं। कोई नहीं बता पाएगा कि जब हम नींद में जाते हैं यहाँ से निकलकर उस शरीर में कैसे प्रवेश लेते हैं। और ये काम करते करते उम्र ही हो गई बहुत। इस काया से जब निकल गए, दूसरी काया में गए, इसके लिए क्या प्रमाण चाहिए? जब आप इस काया से निकल जाते, स्वप्न के शरीर में पहुंचते हैं, तो आपके साथ एक अद्भुत खेल नहीं होता है, ये काया सीज हो जाती है। अर्ध मृतक अवस्था में आप लेटे रहते हैं, कुछ नहीं पता चलता है आपको, न सुनाई देता है न दिखाई देता है, पूरी बॉडी सीज हो गई। आप निकल कर किसी और शरीर में चले गए। अब आप उस शरीर से नाना प्रकार के कार्य करते हैं। सिर्फ इतना नहीं है, फिर आप इस बॉडी में वापस भी आते हैं। अपोलो 11 की तरह चांद पर तीन यात्री गए, घूम फिर करके फिर वापस भी आए। इस बात को हल्के में नहीं ले। आप फिर घूम फिर करके वापस बॉडी में इंजेक्ट होते हैं, पता नहीं है कैसे आए कैसे गए। हम दूर तो जा ही नहीं रहे। अब साहब की वाणी में बहुत वजन है। शिव गोरख सो पच पच हारे, इस काया का भेद न पाए, सब कुछ इसमें है। ऐसे ही छह शरीर है, स्थूल सूक्ष्म कारण महाकारण ज्ञान विज्ञान देही। इसका उल्लेख मैंने कई धर्मशास्त्रों के माध्यम से दिया। आप देख रहे हैं ये योगा वशिष्ठ पुस्तक है, बहुत पुरानी है, इसके पन्ने भी सड़ चुके हैं।
और बड़े सरल शब्दों में बहुत पुरानी पुस्तक है। इसमें वशिष्ठ जी ने भी अंतवाहक शरीर का उल्लेख किया है। इसी अंतवाहक शरीर से ही जो देवी देवताओं की उपासना करते हैं, इष्ट आता है उनके पास, कहते प्रकट हुआ। आप सीरियलों में भी देख रहे हैं, आप टेलीविज़न पर भी देख रहे हैं, आप ये बातें कथाओं में भी पढ़ रहे हैं। आखिर वो कैसा शरीर है? पूरी उम्र शरीर में रहने के बाद आदमी शरीर के रहस्य को नहीं जान पाता है। इसमें सभी वृद्धात्मिक शक्तियाँ भी रह रही है। इसमें काम भी बैठा हुआ है, कामदेव। इसमें लोभ देव भी बैठा है, क्रोध देव भी बैठा है, इसमें विवेक और ज्ञान देव भी बैठा है। विष अमृत रहत एक संगा, मलयागिर में रहत भुजंगा। इसलिए साहब अपनी वाणी में एक शब्द बड़ा जोरदार बोल रहे हैं, कह रहे हैं ये काया है समृत केरी, काया की गत कहा नहीं। इन शरीरों के बारे में जानना है। पूरे दुनिया के जितने लोग हैं, जितने धर्म हैं, एक मान्यता को स्वीकार करते हैं कि मौत के समय रूह को निकाल के ले जाते हैं। यही मुस्लिम भी कह रहे हैं, यही हिंदू भी कह रहे हैं, ये सिख भी कह रहे हैं, ईसाई भी कह रहे हैं, पर कभी किसी ने यमराज को देखा नहीं, किसी को ले जाता है, क्योंकि वो सूक्ष्म शरीर द्वारा आते हैं और आत्मा को भी सूक्ष्म शरीर द्वारा लेके जाते हैं। रोज हमारे देश में ही तीन सेकंड में एक आदमी मर जाता है। तो बहुत लोग मर रहे हैं, डेली लाखों लोग मर रहे हैं, लेकिन उनकी मूवमेंट नहीं दिखाई दी।
आदमी काया का रहस्य नहीं जान पा रहा है, इसमें आत्मा भी है, आदमी उसको भी नहीं समझ पा रहा है, इसमें मन भी है। साहब ने अपने एक शब्द में इसकी पुष्टि की। वाह, क्या बात कर रहे हैं। अबधु अंधधुंध अंधियारा इस घट भीतर, इस घट भीतर नौ लाख तारे, इसी में सूरज चंद्र, इसी शरीर में। इस घट भीतर बाग बगीचे, यही में सींचन हारा। हाँ, इसमें ही बाग बगीचे है। इस घट भीतर सात समुंदर, यही में नदियाँ नारा। हाँ, सात समुद्र भी इसी में है, नदी नाले भी इसमें है। इस घट भीतर चाँद और सूरज, ये यही में नौ लाख तारा, नौ लाख तारे भी इसके अंदर है। इस घट भीतर कामधेन है, कल्प वृक्ष एक न्यारा। इस घट भीतर रिद्ध सिद्ध के भरे अखंड भंडारा। ठीक ऐसे ही आदमी बाहर भटक रहा है, जैसे मृगा की नाभि में कस्तूरी है, वो नहीं जान पा रहा है और एक एक बूटी को सूंघते सूंघते पूरी उम्र गवाता है। इस तरह वस्तु कहाँ और ढूंढे कहीं, कैसे हाथ में आ जाएगी। इस घट भीतर काशी मथुरा, यही में ठाकुर द्वारा। इस घट भीतर हीरे मोती, यही में परखन हारा। क्या है जो इसमें नहीं है? मैं उदाहरण देता हूं। आप जितने भी विजुअल पदार्थ देख रहे हैं, सब धरती के अंदर से निकले हैं। अभी मैं तीन आश्रमों को ठीक से देख रहा हूं। लुधियाना भी मैं ठीक देख रहा हूं, ये दसुआ भी और जलंधर भी। अन्य अन्य पदार्थ हम देख रहे हैं। ये जो काया है ये भी पृथ्वी से निकली।
बेंचें रखी हैं, सब पृथ्वी से निकली। कुर्सी पर बैठा हूँ, पृथ्वी से निकली। इसलिए भोपाल में भू सर्वेक्षण विभाग है, भारत का सबसे बड़ा। सोइल पर रिसर्च करते हैं। वहाँ का एक वैज्ञानिक आया, उससे मेरी बात हुई। उसने कहा, पूरी दुनिया, ये जगह माटी का, ये जग सारा माटी का है। बोल रहे वाह, साहब कह रहे हैं मिट्टी का है संसार, सब तो मिट्टी से आया, ये भी जमीन से निकला। इसकी पुष्टि तो हमारे वेद भी कर रहे हैं। ये पिंड ही सब ब्रह्मांड, पिंड और ब्रह्मांड की संरचना एक जैसी है। या घट भीतर काशी मथुरा, यही मैं ठाकुर द्वारा, इस घट भीतर यही में तीर्थ सारा, सब तीर्थ भी इसमें है। या घट भीतर रिद्ध सिद्ध के भरे अखंड भंडारा, रिद्धि सिद्धियाँ भी है। तभी तो साहब वाणी में फरमा रहे हैं ना, सबकी गठरी लाल है कोई नहीं कंगाल, सबकी गठरी लाल है कोई नहीं कंगाल, सबकी गठरी लाल है। या घट भीतर ब्रह्मा विष्णु, ब्रह्मा विष्णु भी इस काया के अंदर। या घट भीतर रिद्ध सिद्ध के भरे अखंड भंडारा, या घट भीतर कामधेनु है, सभी तो काया में भरा है। या घट भीतर तीन लोग हैं। <laughs> पुष्टि तो वेद भी इस बात की कर रहा है, भैया क्या नहीं है आपके अंदर। ये पिंडी सब ब्रह्मांड है, यानी पिंड और ब्रह्मांड एक जैसा है। एक महात्मा के पास कोई आदमी पहुँचा, जाकर कहा महाराज मेरे पास कुछ नहीं है, बड़ा कंगाल हूँ। महात्मा उसकी बात सुनता रहा। बाद में महात्मा ने कहा चलो कोई बात नहीं है, तुम मुझे एक हाथ दे दो, पाँच लाख ले लो। बोला नहीं महाराज हाथ नहीं दे पाऊँगा। महात्मा ने कहा चलो कोई बात नहीं, हाथ नहीं दे सकते हो, एक टांग दे दो, दस लाख रुपए देता हूँ। बोला नहीं महाराज टांग भी नहीं दे पाऊँगा। बोला चलो कोई बात नहीं है, एक आँख दे दो, पंद्रह लाख दे दूँगा। बोला नहीं महाराज आँख भी नहीं दे। इस तरह शरीर के कुछ अंग गिनाए। बोला बेवकूफ तेरे पास तो इतनी कीमती चीज है। यही उदाहरण मैंने एक चीज दी। एक बार अकबर बीरबल के किस्से काफी मशहूर है।
एक बार अकबर ने बीरबल से कहा, बीरबल, ये खुदा ने सबको बरोबर देना चाहिए था। हम सब बच्चों को बरोबर देखते हैं, किसी को दुबला बनाया, किसी को कमजोर बनाया, किसी को अमीर बनाया, किसी को गरीब बनाया, किसी को हीन बनाया। यूँ नहीं करना चाहिए था। उसने सबको समान दृष्टि से बरोबर बरोबर देना चाहिए था। बीरबल ने कहा, हुजूर, गुस्ताखी की माफी, परमात्मा ने सबको बराबर देकर भेजा है। अकबर ने तर्क रखा, यार क्या बराबर देकर भेजा है, मैं सिंहासन बैठा हूँ और एक आदमी बैठा हुआ है, वो भाला लेकर खड़ा है, कुछ लोग भीख मांग रहे हैं, कहाँ बराबर दिया। कुछ लोग दो जून की रोटी खाने के लिए भी मोहताज हैं, किसी के पास बड़े बड़े महल हैं, किसी के पास झोपड़ी भी नहीं है। बीरबल ने कहा, हुजूर फिर मैं माफी चाह रहा हूँ, आपकी बात कट रही है। उस मालिक ने सबको बरोबर देकर भेजा। बोला, कैसे बरोबर देकर भेजा? बोला, देखो महाराज, सबको दो दो आंखें दी, किसी को तीन आंखें देकर नहीं भेजे, सबको दो दो हाथ दिए, किसी के तीन हाथ नहीं है, सबको दो दो टांगे दी, किसी को चार टांगे नहीं, इंसान को। सबके मुंह में बत्तीस दांत दिए, सबके हाथों में पांच पांच उंगलियां बरोबर दिए, सबको एक ही नाक दिया, किसी को दो नहीं दिए, सबके दो कान हैं, किसी को चार कान नहीं दिए। हुजूर, उसने सबको बरोबर देकर भेजा, लेकिन इसका उपयोग कितना किया, ये इसके लिए वो दोषी नहीं है, वो दोषी नहीं है। उन्होंने उपयुक्त तरीके से इसको किया। आखिर ये नरचोला इतना कीमती है कि देवता लोग भी चाहते हैं हम मनुष्य तन को प्राप्त करें। आखिर एक ऑफिसर, ऑफिसर तो चपरासी बनना नहीं चाहेगा ना। जब वाणियों में आता है देवता भी इस शरीर को प्राप्त करना चाहते हैं। अब साहब चेतावनी क्या दे रहे हैं? जन्म तेरा बातन बीत गयो, तूने कभू न नाम जपो। सोने के लिए हम एक उपक्रम करते हैं। काफी लोग सत्संग में भी सो जाते हैं, मैं देखता रहता हूं।
और सामने वाले को इशारा करता हूँ, ये सो रहा है, जगाओ। अब सोने के समय शरीर की मुद्रा अलग हो जाती है। अब देखने से नहीं लग रहा है कि सो रहा हूँ। जब उसको कोई जगाता है तो वो क्या कहता है उसको? बोला, नहीं छेड़ो, मैं ध्यान में, ध्यान से सुन रहा हूँ। अरे भाई, आप कौन सा ध्यान से सुन रहे हैं यार, आप तो सो गए हैं। आपकी शारीरिक मुद्रा बता रही है आप सोए। मुस्तैद होकर बैठना चाहिए। ध्यान योग में भी कहते हैं, आदमी जब सत्संग सुने तो पद्मासन डाल करके एका, एकाग्र होकर बैठे, कमर सीधी करके बैठे, नहीं तो नींद आ जाएगी। मैं पिछले बावन साल से दीक्षा दे रहा हूँ तो ये सब चीज़ें मैं खुद भी देख रहा हूँ। आप अपने यहाँ भी देख रहे हैं, कुछ ऐसे आलसी है वो हिलते ही नहीं है, कुछ इतने फुर्तीले काम कर रहे। क्यों? क्या परमात्मा ने एक को आलसी बनाकर भेजा क्या? इतना झंझट वो नहीं किया है। उस फैक्ट्री से निकलने वाली सब चीज़ें बरोबर है। अब जो हमेशा लेटा रहा उसकी शरीर की स्ट्रेंथ कम हो गई धीरे धीरे। मैं लोगों को कहता हूँ, बिस्तर कभी मत पकड़ना। आप बिस्तर से बहुत प्यार नहीं करना, बिस्तर कभी नहीं पकड़ना। बिस्तर पकड़ा आपकी जिंदगी खत्म होती जाएगी। हर आदमी के पास बॉडी स्ट्रेंथ टेन है, दस है। कभी ये नौ हो जाती है, कभी आठ हो जाती है, कभी सात हो जाती है। सात से नीचे आना खतरा है। जैसे आदमी का ब्लड तेरह से पंद्रह सोलह तक चलेगा, इससे नीचे आ गया तेरह से तो एनेमिक हो जाएगा। इसी तरह शरीर की स्ट्रेंथ टेन है। डॉक्टर लोग भी जब किसी का ऑपरेशन करते हैं स्ट्रेंथ चेक करते हैं। अगर पाँच से स्ट्रेंथ नीचे ऑपरेशन कभी नहीं करेंगे, वो मर जाएगा। वो स्ट्रेंथ देखते हैं पहले, क्यों मर जाएगा, फिर होश में नहीं आ सकेगा। इसलिए डॉक्टर लोग जानते हैं ये मर जाएगा ऑपरेशन करूंगा तो सीधा क्या बोलते हैं, घर ले जाओ। अब अगला सोचता है ये डॉक्टर साहब ने इलाज क्यों नहीं कर रहा है।
डॉक्टर साहब जानता है, उसने पाँच साल यही पढ़ा है शरीर पर कि इसके शरीर की स्ट्रेंथ पाँच से नीचे है। जब पाँच से नीचे है, बेहोश होने के बाद होश में नहीं आ पाएगा, मर जाएगा। तो कुछ लोग आके कहते हैं, डॉक्टर साहब ने जवाब दे दिया है, घर ले जाओ। डॉक्टर साहब आगे इलाज नहीं कर रहे हैं, ऑपरेशन नहीं कर रहा है, डॉक्टर जानता है। अब शरीर की स्ट्रेंथ कैसे कम हुई? खान पान गलत से भी कम हो जाएगी। और सबसे ज़्यादा कम कब होगी? आप जब बिस्तर पर रहेंगे। बिस्तर से ज़्यादा मोहब्बत मत करना, ये एक बेकार जगह है। संतो जागत नींद न कीजिए। जैसे आपने फिजिकल एक्टिविटीज कम कर दी, तैसे आपकी स्ट्रेंथ कम होती जाएगी और आप आलसी हो जाएंगे। बाद में क्या होगा, आप तो उठना भी नहीं पसंद करेंगे, बैठे रहेंगे, आप सिर्फ बैठना पसंद करेंगे। स्लोली आपकी स्ट्रेंथ डाउन आ जाएगी। इसलिए एक्टिव रखना। साहब ने भी तो यहाँ कह दिया ना, संतो जागत नींद न कीजिए। तो इस काया के अंदर अद्भुत खजाने भरे पड़े हैं। गोताखोर लोग गोता लगाकर समुद्र से हीरे निकालते हैं। अगर दो चार गोतों में हीरा नहीं मिला तो ये कदापि नहीं समझना है कि समुद्र में हीरे नहीं है। बार बार प्रयास करते रहना, अंत गत्वा आप यशस्वी हो जाएंगे, हीरा मिल जाएगा। इसी तरह जिन खो जाते पाइया गहरे पानी पैठ, मैं बोरी बूढ़न डरी रही किनारे बैठ। आपके पास सब चीजें हैं। देखिए, समुद्र में मैं बहुत अच्छा तैरना जानता था, लेकिन अब पिछले पच्चीस तीस साल से मैं नहीं तैरा हूँ। लेकिन आज भी मुझे कोई कहे तैरो, मैं तैर लूँगा। मैं गोता भी लगाता था, कुएं में बाल्टी गिर गई तो निकाल भी लाता था। एक बार एक कुएं में पानी ज़्यादा हो गया था, बरसात का मौसम था। उस कुएं में अक्सर मैं उतरता था। जब बाल्टी गिर गई, मैंने ध्यान नहीं दिया कि कुएं में पहले पानी होता था बीस फीट, अब कुएँ में पानी था चालीस फीट। बरसात में कुएँ की पानी की लेवल बढ़ जाती है। मैं गोता मारकर नीचे गया, मैंने बाल्टी पकड़ी, एक हाथ में बाल्टी थी, मैं फिर ऊपर आ रहा था। आधे रास्ते में मुझे लगा मेरा दम खत्म हो जाएगा, तो मैंने फौरन बाल्टी वापस छोड़ दी और ऊपर आ गया। तो कह रहे हैं साहब, लेकिन जब ऑक्सीजन वाले जाते हैं वो तो समुद्र में उतर जाते हैं ना, वो तो दो दो चार चार किलोमीटर नीचे जाते हैं। तो अब आपको ऑक्सीजन मिला है, इसमें गोता लगाओ ना, आपको नाम रूपी ऑक्सीजन सिलेंडर दिया है। बनत बनत बन जाई, गुरु के द्वारे लग रहा है भाई। अब आप बाकी सब काम कर रहे हैं, लेकिन आप भजन में नहीं बैठना चाह रहे हैं, स्मरण नहीं करना चाह रहे। कैसी विडंबना है। आपने अपने जीवन के सभी कार्यों के लिए, दैहिक कार्यों के लिए आपने समय निकाला, आपको भजन के लिए समय, फिक्र रखो। जब आपकी हैबिट बन जाएगी ना, श्वास श्वास प्रभु स्मरण ले, तब आपके लिए कुछ भी दूर नहीं, क्योंकि आप एक ऐसी अवस्था में पहुँच जाएँगे भजन से जिसमें आपको अंदर की दुनिया में जाना कोई मुश्किल नहीं होगा, कोई मुश्किल नहीं होगा। ये घट मंदिर प्रेम का, मत कोई बैठो धाय, जो कोई बैठे धाय के बिन सिर सेती जाए। इसलिए नित्य ध्यान में बैठना है, स्मरण भी करना है, जरूरी है। बच्चा पहले नहीं लिख पाता है, कलम ही नहीं पकड़ता है, वो लिख नहीं पाता, लेकिन धीरे धीरे कलम पकड़ते और लिखना आ जाता। अब यहाँ भी कह रहे हैं बनत बनत बन जाए। इसके लिए एजुकेशन भी नहीं चाहिए कि बहुत बड़ा पढ़ा लिखा हो, बहुत बड़ी ताकत भी नहीं चाहिए, बहुत बड़ी एक्सरसाइज नहीं, एक्सरसाइज नहीं है ये। साधारणतः सुमरण, सुमरण क्या करेगा, आपको पूरा एकाग्र कर देगा। जब आप पूरा एकाग्र हो जाएँगे तो एक आपको शरीर प्राप्त होता जाएगा। साहब ऐसे ही नहीं कह रहे हैं, जप तप संयम साधना सब सुमरण के मां है। कबीर जाने संत जन सुमरण समकशना है। आज भी आपने देखा मैं करीब दस मिनट लेट सत्संग शुरू किया, लोग थे बहुत बंदगी किया। नब्बे परसेंट समस्याएँ लेकर आते हैं लोग।
और ये सुमरण हर समस्या का सकल रोग की औषध नाम। आप सुमरण की आदत तो डालिए ना। नानक देव जी ऐसे ही थोड़ी फरमा रहे हैं, नानक जो निस्दिन बजे रूप राम तह जान, हरिजन हरि अंतर नहीं, नानक साचे मान। और साहब क्या कह रहे हैं, नाम न जपस कवन दंड लागा, मर जाइबो का करब अभागा। गोस्वामी जी भी कह रहे हैं, जो नहीं नाम जप रहे हैं बड़े अभागे हैं। नाम का महात्म क्या है? एकाग्रता की कुंजी है, और एकाग्रता के अंदर से एक शरीर मिल जाएगा आपको। जैसे नींद के अंदर से एक शरीर निकल आता है, आपको एकाग्र होने पर एक शरीर मिलेगा जिससे आप आंतरिक जगत में जा सकते हैं। उठत बैठत जागत सोवे सोए, नाम जपे, कह नानक सिद्ध भय ते के सबका। इसको भूलना नहीं है। अगर आप सुमरण नहीं कर रहे हैं तो आपका मन आपको कल्पनाओं में घुमा रहा है, कभी सुखी कर देगा, कभी दुखी कर देगा। मन सयार मनसा लहर बह कतौ ना जाए। क्षमा चाहता हूँ, मैं करीब पौन घंटा बातचीत हो गई आपसे। अब आरती होगी, कल पुनः मैं हाजिर हो जाऊँ।